अब बै उसलम में अगर मान लो कि अगर आदा पेमेंट दिया जाए आदा पेमेंट दिया जाए गुड्स तो बाद में आने वाले हैं तो गुड्स बाद में आने वाले हैं इसके अंदर क्या हो जाएगा इसके अंदर यहां यह हो जाएगा कि पोजेशन भी नहीं आया और वो भी आदा क्या हो गया कर्ज हो गया आदा कर्ज है तो जो आदा इससा कर्ज है उसमें काली बिलकाली हो रहा है मतलब कर्जे के बदले में कर्जा हो रहा है इसी वजह से ये ट्रांजैक्शन के अंदर पूरा पेमेंट कम्प्लीट पहले साथ में देना ये इसकी कंडिशन है ये एक लाजम बात है मान लीजिए कि जैसे जो मैनुफैक्शरर है जो बना रहा है आप उसे चार लाग रुपे दे देंगे वो चार लाग लेकर कल चला गया फिर बात में ढून रहे हैं ढून रहे हैं मिली नहीं रहा है ये भी इन्वेस्टर को फिक्र हो सकती है कि ये क्या करू मैं तो इसके तालुक से जो कर्जे में हम सेफटी करते हैं कर्जे में क्या क्या सेफटी करते हैं कि जब कर्ज किसी को देते हैं तो क्या क्या सेफटी कर सकते हैं नमबा वाइन उसको अग्रीमेंट बना लो उसको लिख लो दो विटनिसे बना लो उसके अंदर आगा आपको government approved agreement बनाना है ऐसे agreements जो stamp paper पे है, revenue stamp पे sign ले रहे हैं ताकि जो court में दलील बन सके तो भी कोई शरीयत ने रोका नहीं है क्या आप वैसे type के agreement वगेरा documentation कर सकते हो जो secure हो ताकि आपकर अगर recovery करना है तो recovery के कुछ procedures जो country के law के तहरत है वो कर सकते हैं ताकि आदमी अपने हक को हासिल करें एक चीज़ यह है, लिख सकते हैं second चीज, second चीज़ और क्या है, guarantor ले सकते हैं guarantor के भई guarantor लाओ, आप बना रहे हो लेकिन पहचान का कोई आदमी ले आओ, जो आपकी guarantee दे दे third option, कोई deposit के तौर पर कोई चीज़ ले सकते हैं कि security deposit के तौर पर कोई चीज़ रख दो कि security deposit के जरीए अगर आप 4 लाक का आपने कल delivery दिये ही नहीं, 2 साल का वादा कर रहे हो, एक साल में अगर आपने delivery नहीं दिये तो मैं अपने पैसे औहां से recover करो तो पैसे रिकावर करने के लिए कुछ सेक्यूरिटी डिपॉजित यहां रखो, कुछ सोना आपके पास है या कोई चीज है, जो डिपॉजित के तौर पर रख सकते हो, आपकी सेक्यूर कुछ पेपर्स है, आपके कार खाने के पेपर है, कुछ है, बहिए इतना मैं अगर आदमी चाहता है तो लाजम नहीं लेकिन नहीं चाहता है अगर उसको अलड़ी बरुसा है अगर उसको लगता है कि हाँ सेफ डील है अगर उसको लगता है कोई प्राब्लम नहीं तो नहीं भी करता है तो कोई लाजम नहीं लेकिन अगर चाहता है तो यह सब गुंजाइ 30 में खरीद है, हो गया डील, उनको मिल गया बिटर अब वो पर कप पे 20 रुपए कमाने वाले है एक्स्ट्रा, 20 रुपए, यानि एक हजार कपस पे सीधा 2 लाग रुपए, वहीं होई कमाने वाले है 4 लाग के इंवेस्मेंट पे हो सकता है भई, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है बिजनस में हमेशा बरकत जादा होती है तो हम यह देखें, कि यह शक्स इंवेस्ट कर रहा है और जो जो प्रॉफिट वो कमाने वाले है आगे आगे बात यह है कि अब इन्हें मालो में मेरे 1000 कपस आ रहे है क्या वो ऐसा कर सकते हैं कि वो किसी दीलर से कहे 1000 में से मैं इतने कप तुमें बेच रहा हूं एक साल बाद डिलिवरी दूँगा और वो दुसरे को कहे कि तुम इतने कप ले लो एक साल बाद मैं डिलिवरी दूँगा पहले से पुरी सेटिंग करके उन से पैसे भी ले ले हाँ? या पैसे ना ले कैसा है ये? आप बताईए क्यों ने ले सकता? मैनुफेक्चर नहीं है मैनुफेक्चर नहीं है और क्या है? पोजेशन नहीं है जो पोजेशन का जो नॉर्मल काईदा है कि जो तुम्हाँ पास पॉजेशन नहीं है वो पॉजेशन लिए बगैर बेचोंगे तो उसमें से जो नफा आएगा वो हलाल नहीं होता है वो चीज उस पर अपलाए होगी यानि पॉजेशन उस पर होना लाजम है हाँ? हाँ वादा कर सकता है कि मैं देने वाला हूँ इंशाला हाँ? तो वादा करने में कोई प्राब्लम नहीं वादा अखला की तौर पर लाजम है लेकिन शरीयत के तौर पर लीगल ही उसके उपर कोई चीज लाजम नहीं हो गई हाँ वादा कर सकता है कि इंशाला आएगा ना तो मैं फर्स परफिंस तुम्हें देने वाला हूँ इंशाला हाँ? तो वो कोई प्राब्लम नहीं लेकिन खुद वो उसे बेच नहीं सकता है कि किया इस शक्स के लिए जो manufacturer है क्या उसके लिए possession होना लाजम है या नहीं लाजम है ये एक इखिलाफ है इसके बारे में हमने वाज़ हदीस बुखारी की देख ली कि सहाबा उस बारे में पूछते ही नहीं थे जो उन्होंने खुद बताया और कोई चीज ये लाजम नहीं थी जो हमने देख चुके इस मसले पे एक और इखिलाफ है इखिलाफ क्या है सुनिए जरा इखिलाफ ये है कि इनके पास जो चार लाक रुपे आए चार लाक आगए ना इनके पास मिसाल के तौर पर हाला कि अगर 30 रुपीस का प्राइस देखेंगे तो चार लाक नहीं तीन लाक हो रहा है तो चलो कॉंटिटी बढ़ा नहीं बढ़ेगी तो तीन लाक आए या चार लाक है जो भी प्राइस देख हुआ ये जो पैसे इनके पास आए क्या ये पैसे वो यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं, अब इस बारे में एक फनी सा एक तिलाफ है, जिसके अंदर कुछ उल्मा ने ये व्यू कायम किया, कि ये पैसा आ गया ना तो वो पैसे को यूज नहीं कर सकते हैं जब तर डिलिवरी ना दे दे यानि कि पुरी ट्रांजाक्शन की जान ही निकल जाएगी हां इतना अच्छा हलाल आल्टरनेटव है इसके अंदर इस मसले के इकतलाफ की वज़ा से पुरी जान निकल जाएगी हम इसमें देखते हैं कि इमाम जुफर जो इमाब हनीफा रमतुलाले के शागिर्द है वो कहते हैं कि यूज कर सकते हैं लेकिन इमाब हनीफा के बारे में निजबत की गई कि वो कहते हैं कि वो यूज नहीं कर सकते हैं हाँ, और इमाम शाफी कहते हैं कि इस्तमाल कर सकते हैं पैसे, और इमाम मालिक के बारे में एक रिवायत से आया है कि वो कहते हैं यूज नहीं कर सकते हैं, हलांकि हमें इस बात की कोई दलील नहीं मिलती, इस बारे में इमाम इबन गुदामा ने जवाब दिया है, कि इस बारे के मताबिक हम कहेंगे कि तुम आपास पेमिंट आ गया है कोई भी चीज़ का तुम यूज नहीं कर सकते हैं तो यकीन यूज कर सकते हैं और ये इस ट्रांजैक्शन की ब्यूटी दो मसलों में इखतलाफ है अब में ब्रादर्स और सिस्टर्स किया मसला है ना कि जब कोई मसले में वजाहत ना हो और ये लोगों के अंदर जो उसके तालुक से क्लारिटी ना हो तो हम देख रहे हैं कि आज लोग हराम चीज़ों की तरफ बढ़ रहे हैं हमें चाहिए कि जो स्पिरिट सारे इमामों ने सिखाया, सारे स्कॉलर्स ने सिखाया कि इल्म हासिल करो, सही बात सीखो और सबने कोशिश की कि नभी सलियल आसम की इतिबास से जोड़े यह वही स्पिरिट के तहर्स आज जरुष यह है कि जो सही हलाल आल्टरुनेटिव्स जो पर उसनित में मौझूद है उन्हें यह सब क्वेशन मार्क से क्लियर करके लोगों के सामने क्लियर फॉर्मैट में रखने ही जरुरत है ताकि लोग हलाल आल्टरिनेटिफ्स इस्तमाल करें हलाल तरीकी से बिजनस करें और वो बिजनस के जरीए वो खुद भी कमाए उनकी दुन्या आखरे दुनों का खैर हो देखे, सुचो इसके अंदर क्या हो गया? कि जो शक्स खरीद रहा है ये प्रोड़क्ट वो भी कुछ रिस्क बरदाश कर रहा है हंडिड पसेंट रिस्क उसका नहीं है हंडिड पसेंट जो रिस्क है वो मैनुफेक्टर का नहीं है अब ये प्रोड़क्ट अगले साल तक आएगा हो सकता है इसका price बड़ आएगा हो सकता है यह चीज 50 पे के नहीं उस जमाने में एक साल बाद दो साल बाद यह 60 रुपे की हो गई है यह भी हो सकता है कि कुछ demand कम होने के विए कि वहाई से 45 रुपीस की हो गई है रिस्क तो है ही और रिस्क के साथ ही बिजनेस होता है बिजनेस जो होता है वो बिना रिस्क है नहीं होता है सुध होता है जिसमें रिस्क नहीं है सुध है जिसके अंदर आना ही आना है गैरेंटी है लेकिन बिजनेस के अंदर रिस्क वगएरा तो लगा हुआ है तो ये एक हलाल option है जो हमने देखा और ये आज के दिन के लिए हमने जो first हलाल option देखा वो है में brothers in Islam अगर आपने concept को understand कर लिया आप खुद के भी लेन देन में इसे इंशालला अगर आप manufacturing से तालूग लगते हैं या कोई काम future में करने वाले हैं इस concept को बहुत beautifully use कर सकते हैं और finance कितना आपको finance जी अच्छे से raise कर सकते हैं जो investor है उसका भी फायदा है जो काम करने वाला है उसका भी फायदा है उसका भी risk share हो रहा है कुछ risk share हो रहा है जब वो product दे रहा है वही चीज सूथ के अंदर पुरा के पुरा risk उसके उपर होता है लेकिन जब वो कोई investor इस तरह का मिलता है तो वो risk उसके साथ share हो के हो रहा है और उसके लिए भी burden light हो रहा है उसको क्या tension है सिर्फ इतना tension है कि 1000 कप बना करके देना है उसे बाद में वो transaction में कम कमाएगा या हो सकता है नहीं कमाएगा हो सकता है थोड़ा बात गवाएगा भी possibility हो जो deal वो best दे दे लेकिन इसके अंदर कोई problem नहीं है क्योंकि उसके पास वो capital हलाल तरीके से आएगा वो capital को वो use करके एक साल में business में कमाएगा और वो कमाने की उसके पास गुझाईश होगी तो इसके अंदर हम यह देखते हैं कि यह एक इसका potential plan है और हम यह option खुद के लिए भी apply कर सकते हैं इंशाला दूसरों को भी guide कर सकते हैं guide कर सकते हैं आपकी notes में इसके तालुक से guidelines लिखी हुई है वो guidance हम किसी को भी offer कर सकते हैं ताके वो भी हलाल option ले और हराम चीज़ से बच जाएं इंशाला हम देखते हैं कि कई सारी Islamic banks ने सुडान में Bayos Salam को बहुत बड़े तोर पे apply किया जहां Arab investors वगएरा आ करके उन्हान अपनी रखमें लगाई और वहां के local farmers ने जो खेती की तो खेती को Bayos Salam के principle के तहत Islamic banks का का काम इसके अंदर सिर्फ इतना था कि वो लोग facilitator से यानि कि जो investment आ रहा है और वो जो pass on कर रहे हैं उसके लिए वो particular service charges लेते थे थे अपना जो effort डाल रहे हैं दोनों को मिलाने में यानि कि agent जैसा काम था वो Islamic banks का काम सिर्फ agency के हद तक था कि investor आया, investor ने investment किया अब investor नहीं कर सकता है कि ये जो काम करने वाला है, ये जो manufacturer है इसके documents क्या है, इसकी security क्या है इसका ये क्या है, वो सब security, documentation वगएरा कौन करेगा, वो Islamic bank करेगी उसके लिए वो अपना agency commission लेंगे जो उनके लिए भी हलाल है और जायज है तो ये चीज़ के जरीए, Sudan में ये बहुत successfully apply किया गया और बहुत ही अच्छा economy को push मिला, Islamic banking का जो principle उन्होंने यूज किया, वो यही principle है वो बैस सलम का, तो हम देखते हैं अंदा बहुत सारे benefits है कितने सारे ऐसे लोग जो कुछ करना चाहते हैं कुछ manufacture करना चाहते हैं उनके पास ideas है, plans है, schemes है पैसा नहीं है तो पैसा हम जब कहते हैं सूध हराम है तो हलाल alternative उनके सामने अगर रखाया है तो वो कर सकते हैं, कितना अच्छा काम कर सकते हैं कितना business बढ़ सकता है कितने सारे लोग हैं जो अपने businesses के अंदर आगे बढ़ सकते हैं future में उनके पास खुद का capital हो सकता है जिसके जरीव और सारे काम कर सकते हैं तो ये एक first हमने हलाल option देखा अगला हलाल option हमने अब तक पिछले sessions में 6 देख चुके थे, ये एक 7 हलाल alternative था अब हम 8 हलाल alternative देख रहे हैं और ये 8 हलाल alternative है एक ऐसा solution जिसके जरीए बहुत सारे problems का solution हो जाता है जब कभी कहीं पर गाड़ी अटकती है किसी भी transaction में कोई route समझ में नहीं आती है तो ये 8 वी route जो मैं बताने वाला हूँ ये route वहाँ पर बहुत जगाँ पर fit हो जाती है और ये चीज़ है agency commission agency commission यानि के agent बनना agent बनने के मतालिक जिसे हम कहते हैं वकाला, Arabic में, Islamic शरिया में वकाला और आपको कई हदीस की किताबों में किताब वकाला मिलेगी तो वकील किसे कहते हैं वकील agent को कहते हैं Islamic terminology में वकील याने agent actual में तो वकील के मतालिक हम देखते हैं कुरान और हदीस में कई सारे दलायल है कि एक शक्स जब किसी और को अपनी तरफ से डिप्यूट करता है कि तुम मेरी तरफ से जाओ ये काम करो तो वो उसका वकील हो गया अब वकील अन्पेड भी हो सकता है और पेड भी हो सकता है जैसे हम देखते हैं कि बुखारी की हदीस है कि और्वार अदिलाओं को नभी صلی اللہ लाश्म व अधन करेंगे लिवापस लेकर आए एक मेंडी और दो दिरहर एक मेंडी और दो दिरहर अधने के पास वापस आए तो अल्ला की रसूल सुलियों ने उनके लिए दौा की कि अल्ला अनकी कारोबार में बरकत दे वो कहते हैं उसके बाद मैं जो भी काम करता मुझे सब चीज में बरकत मिलती थी तो हम यह देखते हैं कि यह क्या मिसाल है एजिन्ट की मिसाल है औरुआ रद्धनाओं के जब नभी सल्यलियों ने अपने तरफ से कोई काम करने के लिए भीजा तो वो एजिन्ट हो गए अब वो एजिन्ट जा करके एक की जगा दो खरीद रहें फलाँ चीज को बेच रहें हलाके खरीद ने कहा गया था बेच रहें पता क्या चला कि एजिन्ट अगर कुछ एक्स्ट्रा काम करे जो भी प्लस या माइनस हो जाए उसके अंदर उसके लिए जो भेजने वाला है वही जिम्मेदार है इसी वज़ा से जो एडिशनल बेनिफिट मिला तो नभी सल्यलासमी उसे लिया ये नहीं कहा कि ये मेले हलाल नहीं है ये तुमने कमा कर लाए था एक्चुली भेजा गया था दो दिरहम के साथ लेके आए दो दिरहम प्लस वन मिंडी यानि बेनिफिट में वो मिंडी थी प्रॉफिट तो जो कमा के आए थे वो लिया नभी सल्यलासमी ने पता चला एजिन्ट के जो एक्शन्स है उसकी वज़ होती है कि ये चीज़ के अंदर मैं तुम्हें भेज रहा हूं फला फला जो भी कमिशन होगा जो भी इतने के उपर होगा वो तुम्हारा अब कमिशन के अंदर अलग-अलग तरह सी कमिशन हो सकता है एजिन्ट का कमिशन ना भी हो सकता है एक पॉसिबिल्टी सेकेंड पॉस साथ होता है ना जो दुकानदार की पास जो स्टाफ है जो बेच रहा ए खरीद फरोग कर रहा are वह हकीकत में एजेंट होता है वकील होता है Islamic culture में उसका एजेंट है लेकिन यह अलग बात है क्छेच्चात है जो वह पे काम कर रहा है जो मुलाजम की शकर में है तो employee की शक्किल में हैं लेकिन यह हकीकत में agency का concept है मान लीजे कि कोई agent है जिसे भेज रहे हैं कि मैं तुम्हें 10,000 रुपे per month salary दूँगा जो भी तुमने dealings dealings किये वो सबके अंदर मेरा benefit हो या मेरा loss हो तो ये भी possibility है थर्ड possibility हमने देख लिए चौथी possibility है 50 रुपीज में चाहिए ये product आप तुमने जितने में खरीदे तुम यहां 50 में दे देना जो भी तुमने कमाया वो तुम्हारा एक possibility है second मुझे बेचना है 50 में उससे उपर में जितने में बेचे तुम्हारा ये भी possibility है इन तमाम चीज़ों के लिए अल्ला की रसूल सले लाइसम की एकी हदीस काफी है सही बुखारी किताब अजारा की हदीस है जा नभी सले लाइसम ने कहा अल्मस्लिमोना इंदा शुरूतिहिम मुसल्मान अपनी शर्तों पर होते है जो शर्त पर अगरी किये वो शर्त के मताबिक दोनों के दोनों को काम करना चाहिए तो ये सब चीज़े है एक बहुत कॉमन शकल आप लोगों ने बताई नहीं अब तक सेलरी विट परसंटेज सालरी विट कमिशन परसंटेज ठीक है अफ दे सेल टर्न ओवर का परसंटेज ठीक है और बताईए बहुत कॉमन शकल आप लोगों ने अभी तक नहीं बता है प्रॉफिट का फिफ्टी फिफ्टी ठीक है वो तो बात हो गई है फरस्टी शायद वही बाता है थी और बताईए कितनी कॉमन सी शकल जब एजेंट लब्स होता है तो एजेंट लब्स के यहां के इसमें आपके ध्यान में कौन आता है मतलब जिसका प्रोड़क्ट है उससे भी और जिसको दे रहा है मतलब सामने क्या एजेंट दोनों तरफ से ले सकता है नहीं ले सकता है क्या वह एक agent है दोनों तरफ से काम कर रहा है इदर से भी काम कर रहा है उदर से भी काम कर रहा है मतलब मिसाल के तौर पर एक दुकानदार को कहता है कि मैं तुम्हाँ पास customer लिखे आता हूं तुम मुझे sale का कितना percentage दोंगे वो कहता है sale का मैं एक टका दूंगा दोंगा जो common शकल है वो है percentage, sale का percentage, यह common शकल है, जो हम देखते हैं कि housing industry में भी जो brokers होते हैं, जो agents होते हैं, एक common बात है, कि वो लोग जो घर purchase करा है, sale करा है, तो उसके अंदर वो एक percentage लेते हैं, एक टका, दो टका, lump sum, तो एक तरफ उसने दुकानदार को कहा, मैं customer लेके आ रहा हूं, मै दुसी तरह वो customer को कहता है, मैं तुम्हाई shopping सही जगा से करा दूँगा, मैं तुम्हे सही suppliers के पास लेके जाओंगा, लेकिं मैं तुम से लेने वाला हूं, एक टका, दो टका, जो भी, lump sum, जो भी चीज़, तो वो दोनों तरफ से ले सकता है, हाँ ले सकता है, लेकि चीटि possibility है, बताइए, मैं आपसे एक सवाल पुछता हूं, कि owner ने अगर कहा, कि ये चीज़ को 50 में बेच देना, हमारा cost price 40 है, 50 में बेचना, अब broker ने जाकर 60 में बेच दिया, जो 10 रुपे extra में बेचा, पर कप 10 रुपे extra में बेचा, अगर 1000 कप बेचा, तो मतलब 10,000 रुपे व कि owner के है, कौन कहता है, agent के, owner के हाथ उठा, owner वाले, owner, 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 कितने लोग owner के लिए हाथ उठा रहे है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आंट, और कौन लोग कह रहे है, agent के है, चलिए तो, जो लोग कहते है, agent का है, मैं उन्हें पहले बात करूँगा, जी दीजे जो इसलिए कि वह तैयह हो चुका है ना इतने में बेचना पहुकों हम हम और ने कहा था पचास में बेचना है उसने आटे साथ में बेच दिया हम हो तो साथ में बेचा तो दस रुपय जो एक्स्ट्रा हुआ वो imagine कि Ar fails because औरजलाव वाली हदीसी दलील है औरजलाव उड़लाव ने प्रफिट किया तो प्रफिट ये नहीं भाए ये मेरा आए नभी सलibl scanner उन्हाँने नभी सलिलाषम को दीए एजिंट के काम के विज़ा से जो भी benefit हुआ या loss हुआ उसके लिए उसको भेजने वाले का ही हुआ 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 कई बार होता है कि आदमी कई बार ऐसा होता है कि एजेंट्स जो होते हैं वो कुछ काम कर लेते हैं जिससे उनको नफा हो जाता है अब वो नफा हकीकत में किसका होता है ओरनर का होता है अनलेस ओरनर ने स्पेसिफाई किया मिसाल के तौर पर होटेल में एक वेटर है वेटर का कर रहे हैं सर्फ करते हैं कस्टमर्स को कस्टमर्स खुश हो कि उनको टिप देते हैं अब वो टिप क्या है एडिशनल अर्णिंग है लेकिन अगर यह बात और ने स्पेसिफाइग किया देखो मैं इतना सालरी दूँगा बाकी जो टिप मिलेंगे वो तुम्हारे तो वो हो गय है एजिंट के तो यह जनरली यही रूल है कि जब वो क्लिरली स्पेसिफाइड है एडिशनल को बेनिफिट आ गया तो बेनिफिट किसका है ओरनर का है हम देखते हैं कि हदीश महजूद है जिसके अंदा आता है कि नभी सल्ली लासम ने एक शखस को जब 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 क्लेक्टर बना कर भेजा तो जब जब जाकात कलेक्शन करने के बाद वो चीज़ को लेकर आया और आकर करा कि कहा कि नभी सल्हाइड हम यह जब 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 से फिक्स होकर गए थे तो यहने वो काम के रेलेटिड ही था मामला वो तो अल्लाग रसूल सहासम ने उनको मना किया और इस चीज के तालुक से सक्त वार्निंग भी हमें मिलती है तो हम देखते हैं जैसे मिसाल के तौर पर कोई एक्स्ट्रा कमाने होटेल में जो काउंटर पर है वो इना ब personnageहा दे रहा है कर देख़ो यह कस्ट्रमर को तुम ले कर जाओ कितना कमेशन दोंगे तो वो कEL दे रहे हैं वो कमेशन लेना जाइज है ना जाइज है जायज है, कमिशन जो जायज है लेकिन वो चीज अनलिस उन्हाने अपने ओनर से कंडिशन नहीं लिए कि जो भी आएगा देखो मैं वो ले रहा हूँ, वो मैं रखने वाला हूँ तो वो हलाल होगा उनके लिए नहीं, तो वो चीज उनके ओनर का है, जिसकी तरफ से वो वहाँ बैठे है उसी तरह मिसाल के तौर पर कभी कबार एक आदमी मार्केटिंग में जब जाता है तो मार्केटिंग में जब जाता है, तो कस्टमर के पास जब पहुँच रहा है कस्टमर के रहा है, देखो, इस चीज़ का मैं तुम्हें कमिशन दूंगा किस चीज़ का कमिशन दे रहा है, कभी कबार कस्टमर के अपने इंट्रेस्ट होते है और शुरूआट थोड़े हदिये से गिफ्से होती है, बाद में जाकर कुछ डिमांड करने लगते है शुरू शुरू में डिमांड कई बार नहीं होता है शुरू में सिर्फ गिफ्ट आते हैं बाद में जाके डिमांड जाने लगते हैं तो इस चीज का रास्ता कैसे बंद कर दिया गया है क्योंकि जो भी बेनिफिट वो करेगा वो सब के सब चीज ओनर की अनलिस उसने ओनर से बात कर लिया और जब बात कर लिया तो ओनर की नजर में वो चीज होगी और जब ओनर की नजर में वो चीज है तो फिर उसके अंदर क्या होगा मामला उसके अंदर धोका और चीटिंग का मामला नहीं होगा क्योंकि उसके नो transparency आयाती है तो हमने ये चीज़ देखे agency के मतालिक इससे related चली एक सवाल मान लीजिए कि कोई शख्स है अब्दुला आबिद और आप है तौकीर अब्दुला भाई को ये हैं इंडिया में और ये है फॉरिंड में अब्दुला भाई को तौकीर भाई के पास या तौकीर भाई को अब्दुला भाई के पास पैसे भीजने आपको फॉरिंड में काम कर रहे हैं मेहनत कर रहे हैं मेहनत करने के बाद पैसे भीजने अब्दुला भाई के पास Remittance पैसे ट्रांसफर करने है अब पैसे ट्रांसफर करने के लिए आप तो वहाँ काम कर रहें तो हमारे सॉफियान वहाँ है सॉफियान भाई को यह कहते हैं कि देखो मेरी तरफ से पैसे लो तुम वहाँ पे पहुँचा दो इंडिया में मेरे अब्दुला भाई के पास उनके पास पहुंचा दो अब सूफियां भाई कहते हैं कि देखो मैं काम करूँगा तो जायसी बात है मुझे इसमें कुछ कमिशन कुछ मैंनत मैं करूँगा पहुंचाऊंगा तो मुझे कुछ न कुछ कमिशन तो मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए तो वो अपना एक commission demand करते हैं उसमें correct? तो वो commission सही होगा देना या गलत होगा सिर्विस जितना होगा खर्चा हो सिर्फ खर्चा जैसे मान लीजिए उनके खर्चा जितना होगा जो expense होगा वही देना चाहिए उनको कुछ कमाने का हक नहीं है इसमें social service उनकी तरफ से होनी जीए अगर कंडिशन पर जबाएं किस ना हम लेंगे जैसे कि वो fix बता देंगे जैसे कि समझो 10,000 पर आगा रेता है अज जैसे कि लिए होता है अंकडियों में 10,000 पर, 100,000 पर लोग fix करते हैं 10,000 पर उहां पर supply जाएगा आपको पैसा ट्रांसफर को जाएगा आपको पैसा उसमें 100 पर जाएगा जाएगा उनका खर्चा क्या है उनका margin क्या है कुछ ना कुछ margin तो होगा ही वो social service तो करनी रहें है ना तो यहां पर सही बात यह है इस बारे में आप money transfer की जितनी services है उसके तालुक से उलमा का फत्वा माजूद है कि वो जायज है उसके अंदर जो पैसे वो चार्ज करते हैं अपने expenses जो चार्ज करते हैं जो भी expense हो या real हो जो भी agency वो agent की हुकम में है वो agent की तरह है और वो जो पैसे पहुचा रहे है वो पैसे पहुचाने का जो चार्ज ले रहे है इसके अंदर सूद नहीं आ रहा है ये जो चार्ज ले रहे है जैसे मिसाल के तौर पे इन्होंने यहां से 10,000 भेजे और commission इन्होंने 10,000 रुपे दिये वो अपने काम और जो service आफर कर रहे है वो service का चार्ज है तो agency commission हुआ ये और agency commission इसके अंदर हलाल है जायज है इसमें कोई हर्ज नहीं है जायज है जायज है पिसमें कोई प्रूर नहीं है जायज है झाल लो